स्टांडर फिफ्ट पेज नंबर नाइन वर्ली आर्ट बच्छों पहले के जमाने में मोबाइल टीवी कुछ भी नहीं था ऐसा ड्रॉइंग बना के जो ड्रॉग किया जाता था पुराने जमाने में उसको वर्ली आर्ट बोलते हैं चल चित्र आखों देका हाल उसको चल चित पर बोलते हैं और वर्ली आर्ट भी बोलते हैं बरबर हम लोग को बनाना हैं नॉट बुक के बाते amendments में सक्षे पहले मार्जिंग बनाने के बातब TER इसे आफिवाला पहले नीचे वाला में यह साइच से कला फल्कियाथ से डेखों आईशे मारबर फिर असे बढ़ा वालग यहां पर हम लोग बनाएंगे देखो पहले बनाने के लिए तर्स दानर में बना चुक्त बनवा चुक्त हूँ आप लोग के पास धर स्टांडर में देखो एसे करके उसका मूँ का से यहां टक लेना है इतना गोल करना है मूँ के सेप के लिए क्या करोगे वो मैं बटा जिती हूं उसका मूँ के सेप के लिए ऐसा आउल सेप में ड्लाइंग कंप्लीट करना है यहां पर ऐसा करना है एक लाइन खिचके फिर यहां से निचे से बरबर इसके अंदर ऐसा दिया हुआ है पर हम लोग ऐसा करेंगे नहीं क्योंकि मुझे मालूम है ऐसे करने से बच्चे पुरा ड्राइंग बिगार देंगे होगा कुछ बनेगा और कुछ बराबर स्टियर के जगे और कुछ चीज बन जाएगी यहां से मैंने ए वाली लाइन ए पार्ट हलके हाथ से ड्रोग किया नीचे के तक आने दिया एक तम पतली लाइन है हम लोग को भी पतली लाइन ही ड्रोग करनी है फिर यहां से ए वाला पार्ट ऐसा थोड़ा राउंड सेप में फिर नीचे ट्रेंगल सेप लेना है बरबर फिर यहां पे उसकी ऊच टेल बरबर अभी यहां पे उसका लेख खाली पतला लाइनिंग जैसा दिखता है एक डम पतली लाइनिंग वन देखो ऐसी लाइनिंग पतली नीचे तक आने देनी है और फिर उसका लेख के लिए नीचे ऐसा है यहां पे भी ऐसा सेम टू सेम थोड़ा क्रॉस दाने दो फिर नीचे थोड़ा क्रॉस आने दो फिर यहां पे भी उसका थोड़ा क्रॉस यह वाला जो पीछे वाला पेर है नास वो थोड़ा ऐसा आएगा और उसके बाज़ वाला थोड़ा ऐसा फिर पेर बनाने के लिए बरबर यह हमारा डियर का लेक्स और वो बन गया है इसके अंडर कलरी करना है अभी यहां पे देखो सेकंड सेकंड टूड़ा फॉर्स तो बन जाएगा वन सेकंड टूड़ा हार्ड है बच्चो देखो इसके लिए यह जो उसकी नेक के ट साइद से ठोड़ा हलके हाथ से लाइनिंग कितलो यहां पे भी आछो तो चाइब के साएब के अंडर मूँ बना लो थरल के हाथ से एकदम दिरे दिरे बनाओ कुछ भी नहीं घर पे ही हो श्कुल में आके बताना नहीं या भी उन घर पे बरबर बनाना देखो शेकंड एवाला भी राउंड चेप में फिर यहां से मैंने लिया ट्रेंगल यहां पर बिक्या ट्रेंगल इसके अंदर आके पीछे पर मैं आके पीछे नहीं कर्वाँगी क्यूकि इसका लेक भी नहीं दि ख़ाएगा और उसकी पुस्च भी अंदर चली जाएगी यहाँ पे उसकी टेल अभी यहाँ पे भी ऐसा ही सेम तु सेम जाने डो ऐसा साइट में और नीचे लेक बनाओ यह वाला भी पाद नीचे वाला पीछे और उसका पैर बन गया हमारा वरली आट का इतना ड्राइंग कमप्लेट बरबर अभी आख बनाने के लिए यहाँ पे बनाना है उसके अंडर पुरे कान के बाजु में आख है मैं कान के बाजु में नहीं बनवाँगी उस साइट बनवाँगी अभी कान के लिए यहाँ पे ऐसी लाइन फिर उसके सेंग वरबर यहां पे भी उसके काउन और उसके सिंग वरबर इसके अंडर थोड़ा हलका करना एंज जादा नहीं और डिकता भी नहीं है त्री के लिए अभी यहां पर बनाने के लिए त्री कोकोनेट ट्री तो कोकोनेट ट्री के लिए पहले ऐसी लाइनिंग कितनी है और बात में कलर से करना है वह मैं आपको बताऊंगी देखो ऐसी लाइनिंग कितलो वन टू ट्री फोर फाइट अभी इसके अंदर कलर करना है और यहां पर भी कलर करना है बाकी के पाट यहां का यहां से भी कलर करना है सन भी कलर से करना है बरबर बचो ठीक तरह से देख लो अभी मैं आधा कलर यहां को बता रहे हूं आप लोग को कैसे करना देखो क्रीन कलर ए लाइनिंग यहां से प्री के अंदर पहले ट्री से स्टार्ट करते हैं ऐसे करके जाना देना है कि मैंने आगे भी बताया था आप लोग को वरबर फिर देखो देखों बच्चों ए ग्रीन कलर फिर यहां पर डाक क्रीन जाने दिया है मैंने कहें कहें पर वरबर वैसे ही यहां पर तो यह वाला लाइट क्रीन और डाक क्रीन अंदर यूज करना है कि नहीं आएगा तो ऐसे कर देना और फिर डाक क्रीन से लाइन खिट लेना ऐसी अरब बच्चों प्री बन गया अच्छी तरह से यह भी यहां पर भी ऐसा करना है सेम टू सेम नेक्स्ट वीडियो के अंदर मैं कलर करके बताऊंगी स्टे हों स्टे से